जय श्री राधे। पूज्य श्री सद्गुरुदेव भगवान के चरणों में प्रणाम। आज पूज्य श्री गणेश दास bhaktmali जी महाराज कहते हैं, देवता, मनुष्य, राक्षस कोई भी भगवान के नाम का आश्रय लेकर भगवान को प्राप्त कर सकता है। मृत्यु लोक में मरण निश्चित है। अंत में भगवान का नाम मुख पर आए, इसलिए पहले से ही नाम का अभ्यास करना चाहिए। घर के कामों को करते समय मन में और स्पष्ट उच्चारण करते करते जब अभ्यास बढ़ जाता है, तब अंत में भगवान का नाम आता है। इससे इस लोक में परम कल्याण होता है, परलोक में भगवत धाम का वास मिलता है। भगवान का नाम सबको आनंद प्रदान करे, सभी रोग रहित हों, सभी निर्भय हों, तो भगवान का नाम लेना चाहिए। एक संत टट्टी पेशाब के समय जीभ को दांतों से दबाकर रखते थे। शिष्य ने पूछा तो कहा कि अभ्यास ऐसा बन गया है, जीभ रोकने से नहीं रुकती है, नाम का उच्चारण होता है। नाम नामी में अभेद होने के कारण नाम लेने पर नामी प्रकट हो जाता है। मल त्याग स्थान पर प्रभु का आना ठीक नहीं, अतः जीभ को दांत से दबाकर रखा है। शिष्य ने कहा, यदि उस समय शरीर छूट गया तो क्या होगा? गुरुदेव ने जीभ को स्वतंत्र कर दिया और शिष्य को धन्यवाद दिया। एक सेठ अपने घर की दुकान के कार्यों में इतने व्यस्त रहते थे कि उन्हें नाम लेने की फुर्सत नहीं थी। जब शौचालय में जाते तो उस समय उन्हें अवकाश मिलता और वे राम राम रटते। हनुमान जी को क्रोध आया कि कामों को छोड़ नहीं सकता, शौचालय में राम राम करता है। हनुमान जी ने पीठ पर एक लात मारी। रात्रि के समय हनुमान जी श्री राम जी की सेवा करने लगे तो जब श्री राम जी की पीठ पर हाथ लगाया तो श्री राम जी कराहने लगे। पीठ में बड़ी पीड़ा थी। बहुत पूछने पर कहा, तुमने ही मारा है हनुमान। हनुमान जी की समझ में नहीं आया। अत्यंत प्रार्थना करने पर श्री राम जी ने बताया, तुमने प्रेमी भक्त को कीर्तन करते वक्त मारा। उस चरण प्रहार को यदि मैं अपनी पीठ पर न लेता तो वह कोमल शरीर वाला सेठ मर ही गया होता। अतः मैंने उसकी रक्षा की। हनुमान जी ने भूल स्वीकार करके क्षमा याचना की। सेठ को राम नाम का उपासक माना, आदर किया। तात्पर्य यह है कि राम नाम जप पवित्र अपवित्र सभी अवस्थाओं में किया जा सकता है। दुख यही है कि हम नाम का आश्रय लेकर उसका जप नहीं करते। संसार के अनेक रोग हैं और उनके अलग-अलग औषधियाँ हैं, परंतु राम नाम तो सभी रोगों की बाण, राम बाण दवा है।
शोक, मोह, लोभ आदि सभी रोगों के लिए एक राम नाम ही महान औषध है। प्रहलाद जी ने होलिका के जल जाने पर कहा कि देखो, जिसे न जलने का वरदान था वह भी जल गई। मेरे चारों ओर शीतलता है, मेरा एक रोम भी नहीं जला। राम नाम के जापक निर्भय रहते हैं। कलयुग में नाम स्मरण करके कलयुग के दोषों से बचा जा सकता है, अन्यथा समय के प्रभाव से बचना कठिन है। जय श्री राधे।